हेलो गाइस, आज हमें इनकट डिज़ाइनर blouse की कटिंग करना सीखेंगे। एक आसान तरीके से, दो तरीका मैं बताऊंगा, दोनों तरीके से आप कटिंग कर सकते हो। तो ये आप देखो किस तरह से किया हुआ है, आप खुद दिमाग लगाओ कि इसका डार्ट्स किधर मारा हुआ है और किस कट में है। तो इसको सोच समझ के कटिंग किस तरह किया जाएगा कि इस तरह बैठ जाएगा। तो ये मैं वीडियो में बना बताने वाला हूँ कि इसको किस तरह से कटिंग करेंगे तो सेम टू सेम डिज़ाइन को बना सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, अच्छी तरह बन जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम एक सीधा लाइन लेंगे और इसको किस तरह कटिंग करेंगे आप देख लो अच्छी तरह से। तो मैंने सीधा मार्किंग कर लिया, यहाँ से हम लेंथ लेंगे और डार्ट पॉइंट लेंगे। तो देखिए यहाँ पे लेंथ मैंने लिया और डार्ट पॉइंट लिया, तो लेंथ फिफ्टीन हाफ है और टेन पे हम डार्ट पॉइंट रखेंगे। तो इस तरीके से मेजरमेंट मुझे भी ये भाई ने भेजा है पूना से, तो मुझे उनके हिसाब से मैं कटिंग कर रहा हूँ। तो मेजरमेंट उन्होंने भेजा है और मुझे बोला इस तरह कटिंग करने के लिए, ठीक है। तो लाइन को हम सीधा कर लेंगे और एक इंच के करीब हम बढ़ा लेंगे, क्योंकि देखिए वेस्ट पे मॉडल ने जो पहना है उसका वेस्ट पे कैसा सेंटर में बाहर की तरफ ऐसा राउंड शेप है, उस तरह काम करेंगे। अब हम शोल्डर लिए हैं पंद्रह पे और यहाँ पे पौने तीन पे निशान लगा के और एक इंच डाउन करके हम यहाँ पे शोल्डर का स्लोपिंग कर देंगे, जिस तरह किया जाता है नॉर्मल जिस तरह करते हैं वो बता रहा हूँ मैं। तो पहले मैं नॉर्मल का निशान लगा के आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे शोल्डर का मेजरमेंट लेना ज़रूरी होता है, तभी अच्छे से पता चलता है। और शोल्डर सिम जितना रखना है उतना रखो, मैंने सवा इंच का रखा है। तो आप जूम करके देखो मॉडल ने किस तरह का पहना है, बहुत छोटा सा मतलब शोल्डर है, उस हिसाब से मैं रखा हूँ। तो और नेक मैंने साढ़े चार इंच पे उतार दिया है और छोटा सा राउंड मैंने कर लिया है, यानी ये ज़ीरो नेक है, नेक को टच करके जो रहता है वो है। तो इस तरह राउंड कर लेंगे तो अच्छी तरह से ये बैठ जाएगा। अब हम डार्ट पॉइंट का सेंटर लेंगे तो हमारा चेस्ट जो है फोर्टी है, तो उसके हिसाब से टेन से डिवाइड करेंगे तो फोर इंच होता है, लेकिन हम क्या करेंगे पौने चार इंच पे लगाएंगे, यानी पाव इंच माइनस पे जाएंगे तो अच्छी तरह से ये टाइट बैठेगा। कभी भी यहाँ पे ध्यान रखा करो कि यहाँ पे माइनस पे ही चलना है, कभी भी ओवर नहीं जाना है, ठीक है। इस तरह से मैंने शेप लगा दिया, जो मैंने सवा इंच का शोल्डर का ब्रॉडिंग लगाया था वहाँ से लेके और सीधा डार्ट पॉइंट पे मैंने एक निशान लगा दिया। और डार्ट पॉइंट से नीचे जो हमने पौना इंच माइनस करके लगाया था निशान, वो प्रिंसेस कट में जो लगाते हैं उस तरह का, तो ऐसा मैंने कर दिया, ठीक है। अब एक इंच मैं माइनस कर दिया यहाँ पे, यहाँ पे एक इंच माइनस इसलिए किया शोल्डर पे ताकि हम वहाँ पे डार्ट लगाने वाले हैं। एक इंच माइनस करो या ढाई इंच का आप डार्ट लगा लो, दोनों में कुछ भी कर सकते हो। और इस तरह से मैंने साढ़े सात पे निशान लगा के आर्मोल डाउन करके निशान लगाया, तो साढ़े नौ पे लगाया, थर्टी एट हमारा जो है अपर चेस्ट है उसके हिसाब से, और आधा इंच बढ़ा के मैंने लगा लिया और आधा इंच लो भी कर लेना है वहाँ पे ताकि आर्मोल में फंसे नहीं। और इस तरह घुमा के मैंने देखा था तो वहाँ से बराबर आ गया था एटीन इंच, तो वो बराबर हो गया था, ठीक है। तो उस हिसाब से मैंने किया है।
अब क्या करना है वो देखिए कि हमको यहाँ पे शेप दे देना है अच्छी तरह से। शेप मतलब देख के देखेंगे कि बराबर आ रहा है कि नहीं। तो इस तरह से आप उठा के यहाँ पे कोई भी शेप पट्टी से नहीं दे सकते हो, क्योंकि ये शेप पट्टी से नहीं बैठता है। फ्रेंच करवा से भी ये बराबर नहीं बैठता है, हाथ से ही आपको लगाना है। तो इस तरह का जो शेप होता है हर जगह नहीं बैठता है शेपर से। तो इस तरह का शेप अपने हिसाब से आप लगा लेना है, ठीक है। तो इस तरह लगा लोगे तो अच्छी तरह से हो जाएगा। और एक बार मेजर करके हम देख लेंगे, डाट का हिस्सा जो है एक जैसा इक्वल आना चाहिए, ताकि ज्वाइंट पे हमको कोई प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ पे ऊपर डाट के लिए हम एक निशान लगा देंगे, यानी ये शोल्डर डाट है। तो इस तरीके से देखिए ये ढाई इंच का डाट हो गया और नीचे तीन इंच का डाट देंगे। तो इस तरीके से कितना इंच हो जाता है। तो इस तरीके से अगर जोड़ेंगे तो बहुत होता है, लेकिन ओरिजिनल हमको वहाँ नहीं जोड़ना है। मैं अभी बताऊंगा आपको ओरिजिनल डाट कहाँ पकड़ना है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा सवा इंच के करीब ही पकड़ना है, ज़्यादा नहीं पकड़ना है। ऊपर जाके ढाई इंच हो गया है तो लेकिन वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से शेप देना है हमको ये बराबर करके। तो ढाई तीन इंच का नीचे मैंने डाट दिया और वहाँ पे हमने इस तरह से बराबर कर लिया कि जब हम ज्वाइंट करेंगे नीचे का पार्ट तो बराबर आना चाहिए। तो ये बराबर जहाँ होता है वहीं लगाना है। इस तरह लेंथ नाप के हमको आगे जाना है और डेढ़ इंच माइनस कर देना है। पौने दो भी करोगे चलेगा, लेकिन डेढ़ इंच में करके दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग को थोड़ा वेस्ट जो है हल्का नीचे की तरफ झुका हुआ पसंद आता है, तो उस हिसाब से मैं कर रहा हूँ। अगर और शॉर्ट चाहिए तो आप और जो है कम कर सकते हो, दो इंच भी कर सकते हो, लेकिन मैं डेढ़ इंच पे ही करके दिखा रहा हूँ। इस तरह घुमा के नाप के जितना वेस्ट है हमारा थर्टी फोर, तो साढ़े आठ पे निशान मैंने लगा लिया। लगा के अभी हम साइड को बंद कर देंगे। तो इस तरीके से हमारा जो है पूरा परफेक्ट हो गया है। इसमें फुल बस्ट नापने की कोई ज़रूरत नहीं है, परफेक्ट आता है। मैं नाप के नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह कटिंग करोगे मेरे कटिंग में कभी ज़रूरत नहीं पड़ता है, क्योंकि वो डाट के हिसाब से मैं करता हूँ और बराबर आता है। तो देखिए यहाँ पे जब हम करेंगे और पूरा मॉडल ने जहाँ पहना है वो ऐसा करेंगे मॉडल के जैसा, तो हमको यहाँ पे शेप देना पड़ेगा। तो यहाँ भी करके मैं थोड़ा सा मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह वहाँ पे करेंगे तो ये मॉडल ने जिस कट का पहना है उस तरह किस तरह आएगा। तो मैंने तो अलग किया क्योंकि भाई ने बोला था कि मुझे जो है इस तरह का नहीं चाहिए, इनकट में चाहिए, तो इसलिए मैंने ऊपर से इनकट दिया है। लेकिन आप इस तरह से करके यहाँ पे शेप दे दोगे तो जैसा मॉडल ने पहना है सेम टू सेम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा उसमें। तो मैं चेंजिंग के साथ बना रहा हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से कर लेंगे, लेकिन हमका यूज़ नहीं करेंगे हम इसको। इस तरह से मैंने सिर्फ लगा के आपको दिखा दिया है कि आपको इस तरह का अगर देखना है, कटिंग करना हो तो इस तरह कर लोगे। तो करना है तो इस तरह करो, नहीं करना है तो जो मैं किया हूँ उस हिसाब से करो। तो मैं इनकट पे ही जाने वाला हूँ, ऊपर का जो मैंने शोल्डर से किया है। अब देखिए मैं दूसरा स्टाइल आपको कटिंग करके दिखा रहा हूँ, यानी कि आपको एक डाट में करना है तो इस तरह से कर सकते हो। तो साढ़े छः पे निशान लगाया, यानी कि वहाँ से कम से कम सवा इंच ऊपर हो गया। और यहाँ पे देखिए नाप के मैं दिखा रहा हूँ, अपर चेस्ट जितना है उतना ही लगाना है, यहाँ पे बढ़ाना नहीं है। जो मैंने नीचे बढ़ाया था आधा इंच, यहाँ पे बढ़ाना नहीं है। अपर चेस्ट जितना है यानी कि साढ़े नौ पे लगाएंगे तो थर्टी एट होता है, तो उतने पे लगा लेना है। और वहाँ पे इस तरह का एकदम शेप दे देना अच्छी तरह से, शोल्डर सीम जहाँ पे रखना है उतने पे ही।
जिस तरह का मैंने सवा इंच का ऊपर रखा है उसी हिसाब से रख के इस तरह का शेप देना है। तो उस पर नहीं दिख रहा था तो मैं मैंने ब्लैक चौक लिया है तो उससे मैं मार के दिखा रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे डाट कितना गैप आ रहा है, सवा इंच का। तो इसी तरह यहाँ भी सवा इंच को इस तरह से बढ़ा लेना है, यानी पूरा ऊपर का डाट कम हुआ है तो नीचे ला के बढ़ा लेना है। तो इस तरीके से बराबर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ भी देखिए सवा इंच आया है और इसी तरह यहाँ भी सवा इंच उठ जाएगा। तो इस तरह से सब जगह एक जैसा आएगा और बराबर आ जाता है। तो ये सब टेक्निक होता है, अपने हिसाब से टेक्निक लगा लगा के अलग अलग कटिंग हो जाता है। और ये कटिंग करके मैं आपको दिखाऊंगा कि इस तरीके से करो या उस तरीके से करो या कोई भी तरीके से करो, अगर कटिंग बराबर है तो कहीं कैसे भी करोगे बराबर ही आएगा। तो मैं अभी आपको दिखा दूंगा कटिंग करके दोनों पार्ट को अलग अलग कि किस तरह से ये बराबर आता है, ठीक है। तो इस तरह मैंने नापा यहाँ पे, तो जितना है उतना इसको भी बराबर कर लेंगे, तभी वो बराबर आएगा। ये ऊपर उठ गया थोड़ा सा, तो इस तरह से जब ब्रॉड हुआ है डार्ट तो आगे की तरफ गया है। इस तरह आगे ये सवा इंच और आगे भी चला जाएगा। तो देखिए कहाँ कहाँ पे ये चेंजिंग हो रहा है, उसी तरह सब चेंज हो जाता है। तो इस तरह चेंज करके मैं एक मार्किंग करके आपको ये भी दिखा देता हूँ और कटिंग करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए मेरा हो गया ड्राइंग। अब इसको हम कटिंग कर लेंगे। इसका भी साइड बंद कर लिया मैंने, ठीक है। तो ये बराबर हो गया अभी। तो नीचे सेंटर का जो पार्ट है हमारा एक ही रहेगा, साइड का चेंजिंग करके मैं आपको दिखा दूंगा कि साइड का चेंज करके अलग-अलग तरीके से आप बना सकते हो। तो इस तरह से कर सकते हो, आपकी मर्जी है, जिस तरह से करना है कर सकते हो। और ये डिज़ाइन एकदम अच्छी तरह से ये बैठ जाएगा जैसा है वैसा। और बाकी आप देख रहे हो कि इस तरह का जो दिख रहा है डिज़ाइन कट दिख रहा है, यही कट है, लेकिन एम्ब्रॉयडरी के चेंजिंग पे सब बनाया हुआ है, यानी एम्ब्रॉयडरी उस तरह का करेंगे तो ये परफेक्ट हो जाता है। अब हम इसका कटिंग कर रहे हैं और कटिंग करके आपको दिखाते हैं। तो पहले रफली कटिंग कर लेता हूँ मैं, उसके बाद में दोनों पार्ट को अलग-अलग करके दोनों, दोनों प्रिंसेस को अलग-अलग करके मैं दिखाता हूँ। सेंटर का पार्ट एक ही रहेगा, इसमें कोई चेंजिंग नहीं रहेगा, इसमें की जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। एक चटका लगा लेंगे हम डाट पॉइंट पे सेंटर पे, और बाकी हम इसको कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग करके अभी मैं दिखाता हूँ दूसरा भी एक पैनल कटिंग करके कि किस तरह से होता है। ये बहुत ही आसान होता है, इसको कटिंग करना कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। आप एक कटिंग करना जान जाते हो, उससे कई तरह का चेंजिंग करके आप कर सकते हो। ये डाट का हम निकाल देंगे, जो हम एक डाट जो कम मारे थे उसका निकाल लिए, फिर दूसरा कटिंग करके आपको दिखा देते हैं किस तरह से करना है, ठीक है। तो इस तरह मार्किंग करके हम कर लेंगे। तो नीचे का तो मार्किंग बराबर नहीं है, मार्किंग से हम करेंगे तो अच्छी तरह से आएगा। एक पैनल अलग करेंगे और एक इसी को कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह मार्किंग करके पहले मैं कटिंग करके आपको दिखा देता हूँ, फिर एक जो है इसी को कटिंग कर लेंगे। तो पहले मैंने ऊपर उठाया था उसका मार्किंग कर रहा हूँ, उसको किस तरह कटिंग करना है। तो इस तरीके से कटिंग कर लेंगे तो बराबर एकदम आता है, अच्छी तरह से आता है। तो जॉइंट करेंगे तो ये एक ही तरह का आएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है कि इसको कुछ दिक्कत होने वाला है। बिल्कुल आसान तरीका है, कुछ भी कटिंग करना है बहुत आसानी से हो जाता है। ये बहुत ही सिंपल होते हैं, कुछ इसमें होता नहीं है।
ये shoulder to west dart इस तरह से कटिंग होता है, तो बहुत अलग अलग होता है, जैसे कि दोनों पार्ट में भी कटिंग किया जाता है। दोनों पार्ट मैंने एक ही पार्ट में शोल्डर रखा है, दूसरे पार्ट में नहीं रखा है, क्योंकि इस कट में जो है हम उस तरह का देंगे तो नहीं चलेगा, क्योंकि आप देखो जूम करके फ़ोटो को कि इसमें उसमें कट देंगे तो नेक में प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि नेक में काम है, तो इसलिए मैंने उस तरह का किया है। तो एक पार्ट को मैंने कटिंग कर लिया, अब दूसरे को कटिंग करके आपको दिखा रहा हूँ किस तरह किया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से कटिंग कर लेंगे तो ये परफेक्ट हो जाता है। और दोनों को हम ज्वाइन करके आपको दिखाएंगे कि दोनों इक्वल ही है, कुछ प्रॉब्लम इसमें नहीं है। ठीक है, तो ये हमारे देखिए कटिंग कर दिया, अब देखो एकदम दोनों सेम आया है, लेकिन मैंने दो तरीके से कटिंग करके आपको दिखाया और दोनों सेम आया है। तो इस तरह से कटिंग करोगे तो परफेक्ट होता है। अब हम बैक कट-, कटिंग करेंगे, तो बैक को इस तरह से रखेंगे। बैक आप देख लीजिए, बैक का इमेज नहीं था भाई के पास, तो उन्होंने बोला कि मेरे पास बैक का इमेज नहीं है, लेकिन बैक का नेक का लो उन्होंने ग्यारह इंच का दिया है, तो उस हिसाब से मैं कटिंग करके दिखाता हूँ। तो इस तरह का अगर कभी आपके पास आता है तो उसका बैक किस तरह कटिंग करना है वो आप देखिए, मैं बता रहा हूँ। तो इस तरीके से हमने रखा बराबर पे, और आधा इंच हमको शोल्डर बढ़ा लेना है, ऊपर भी और आगे भी, दोनों तरफ आधा आधा इंच बढ़ा लेना है। इस तरह मिला के शोल्डर का जो सीम है हम बराबर कर लेंगे, बराबर यानी मैच होना चाहिए ज्वाइंट करने के बाद में। तो देखिए सेंटर में गैप आ गया है। अब हम क्या करेंगे, साइड का पैनल रखेंगे, दोनों में से कोई भी एक पैनल रखेंगे और इस तरह रख देंगे। ठीक है, इस तरह रख के हम निशान लगाएंगे। अब यहाँ पे आर्मोल का, तो आर्मोल देखिए निशान मैंने लगाया था थर्टी एट पे, यानी कि नाइन हाफ पे। तो जहाँ निशान है आधा इंच बढ़ाया था वहाँ छोड़ देना है, और जहाँ निशान है वहीं निशान लगाना है। अब हम अपर चेस्ट नापेंगे कि अपर चेस्ट हमारा थर्टी एट है तो साढ़े नौ इंच बराबर है कि नहीं है। तो ये देखिए बराबर है, अगर बराबर नहीं है तो कम ज़्यादा कर लेना है, और यहाँ पौना इंच नीचे की तरफ उतार देना है। जो हम खींच के लगाते हैं वही तरीका है, लेकिन यहाँ पे आप पहले ही माइनस कर दो। अगर आपको खींचना नहीं जमता है तो इस तरह माइनस कर लो। हम माइनस करने के बाद में जब हम फ्रंट का पार्ट उठाएंगे और साइड पैनल को इस तरह रख के और लेंथ निकाल लेंगे हम इसके साइड का और लेंथ का। तो इस तरह से हमको लेंथ मिल जाता है पूरा कि जितना हमको बैग रखना है, ताकि हम साइड मारेंगे तो बराबर होगा। तो यही तरीका है साइड बराबर रखने का और लेंथ निकालने का। और इस तरह हम नेक का शेप दे देंगे इस तरह से, जो भी आपको नीचे ऊपर ये कर सकते हैं, थोड़ा ऊपर भी जा सकता हो, थोड़ा नीचे भी जा सकते हो। तो इस तरह पहले नॉर्मल नेक रखेंगे पीछे और इस तरह से शेप दे देंगे हम इनकट का। तो इनकट का शेप अच्छी तरह से आपको देना है। अगर बराबर नहीं लगता है तो दोबारा कम ज़्यादा कर सकते हो, अगर ज़्यादा अंदर दिख रहा है तो थोड़ा इस तरह बाहर कर सकते हो, आपकी मर्जी है, आपके ऊपर है किस तरह का देना है। थोड़ा राउंड करके देंगे तो अच्छा दिखता है, बाकी एकदम स्ट्रेट नहीं देना है। और इस तरह से हम लेंथ का निशान लगा लेंगे और एक एक्स्ट्रा लगा लेंगे। तो इस तरह का निशान जब हो जाएगा तो हम यहाँ भी हम मेजर करेंगे कि हमारा थर्टी फोर है तो फोर से डिवाइड करेंगे तो साढ़े आठ इंच होना चाहिए। तो साढ़े आठ इंच पर लगा के और पौना इंच के करीब, एक इंच के करीब बढ़ा के डाट के लिए हमको लगा लेना है इस तरह से, और साइड को हमको बंद कर देना है। तो इस तरह से ड्राइंग हो गया है। अब हम इसका ड्राइंग करेंगे नेक का और डाट हम निकालेंगे नीचे। तो इस तरीके से देखिए ग्यारह इंच का हमारा लो मिला है, कटिंग करने के लिए बताया गया है। तो उस हिसाब से इस तरह शेप दे देना है। तो इस तरह का कभी भी कटिंग करो इन कट में तो नेक वगैरह इसी तरह का अच्छी तरह बैठता है। बाकी कोई भी करोगे अच्छी तरह नहीं बैठेगा, डायरेक्ट लो रखोगे तो आपका नहीं बैठेगा, क्योंकि गला जो है बहुत क्लोज है, अच्छी तरह से फिटिंग नहीं आएगा। इस तरह करोगे परफेक्ट फिटिंग आएगा। और जिस तरह से मैंने एक पौना इंच आधा इंच बढ़ा के कटिंग किया था शोल्डर पे आधा इंच के करीब, तो उस तरह से कर लेना है आपको, तो अच्छी तरह से टाइट बैठेगा आगे का गला भी और पीछे अच्छी तरह बैठेगा। अगर आप बराबर पे कटिंग करते हो कभी नहीं बैठेगा, आप ट्राई करके देख लेना, क्योंकि बहुत लोग को मैं देखा हूँ बराबर पे ही करते हैं, आगे का भी गला और पीछे का भी गला, तो इस तरह से बिल्कुल नहीं बैठता है। वो रॉन्ग तरीका है, बिल्कुल ही रॉन्ग तरीका है। अभी भी बैक का नेक जो है ब्रॉडिंग होता ही है और बहुत लोग ऐसे ही करके और बना देते हैं, वो अच्छा नहीं होता है। तो इस तरह से करके हम इस तरह डाट को क्लोज करके और इस तरह सीधा कर लेंगे। तो सीधा करने के बाद हम क्या करेंगे, इसका नेक भी कटिंग कर लेंगे, तो ये हमारा कटिंग हो जाएगा। इस तरह से हम करेंगे तो एकदम परफेक्ट आता है। आप लोग ट्राई करके देख लो, जो भी भाई लोग देख रहे हैं वीडियो, आप लोग ट्राई करो, इस तरह से कटिंग करके मेरे तरीके को देखो, ये बैठता है कि नहीं बैठता है। बहुत लोग हैं जो फ्रंट बैक बराबर कटिंग करते हैं, वो बिल्कुल रॉन्ग है। कोई भी करता है आज से बदल दो अपना जो भी कटिंग करने का तरीका है, आप लोग चेंज कर दो। इस तरह से कटिंग करके देखो, नॉर्मल नेक कोई भी हो, कुर्तियों का नेक हो, कोई भी नेक होने दो, इस तरह से माइनस करके ही कटिंग किया करो कभी भी, जो नेक होता है बैक के मुकाबले में। मेरा कटिंग कटिंग करने का तरीका, ये आइडिया पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो देखिए किस तरह से कटिंग हुआ है, इस तरह से कटिंग करके आप देखो। चलिए वीडियो एंड करते हैं, अल्लाह हाफिज़।